जहिंद दोस्तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में आसा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तो अभी हमने प्रेबियस जो टॉपिक पढ़ा है मध्यप्रदेश में परेटन टूरिज्म आफ एमपी इस टॉपिक का टेस्ट रह गया था उसको हम इस वीडियो में कमफ्लीट करेंगे दोस्तो टॉप पचास कुश्चन हमने तयार किये हैं एमपी टूरिज्म के चैप्टर से जो अभी तक आ चुके हैं या तो आ सकते हैं इसको पढ़ने के बाद आपको टूरिज्म में कुछ भी प्रॉबलम नहीं जाएगी सारे कुश्चन आप कर पाओगे तो इस वीडियो को हम थोड़ा सा जल्दी में करेंगे ठीक है क्योंकि हम पढ़ चुके हैं सिर्फ हमको टेस्ट लगाना है 100% अगर आपने पूरा का पूरा वीडियो देखा होगा पिछला वाला दोस्तो तो आपसे एक भी कुश्चन नहीं छोटेगा ठीक है चलिए सबसे पहला कुश्चन है हमारा मदप्रदेश की किस गुफा को अजंता की गुफाओं के समकालीन माना जाता है दोस्तो अजंता की गुफाओं के समकालीन पूछा है मदप्रदेश की किस गुफा को माना जाता है तो इसका राइट आंसर मैं थोड़ा सा रु थ्री, टू, वन, दोस्तो इसका राइट आंसर है बाग, बाग की गुफाएं समकालीन है किसके अजन्ता की गुफाओं के और बाग की जो गुफाएं है ये धारजले में हैं दोस्तो ठीक है धारजले में और जो अजन्ता अलोरा की गुफाएं ये कहां पर है तो आप सभी को नेक्स्ट कुश्यन आपके सामतिने स्क्रीन पर है दोस्तों आप देख लीजे पढ़ लीजे और इसका आंसर कमेंड में बताईए मैं भी पढ़ देता हूँ मद्य प्रदेश की यह गुफाएं बहुत चित्र के प्राण कही जाती है बहुत चित्र के प्राण कौन सी गुफा बहुत चित्र के प्राण कही जाती है और यह कहां पर हैं दोस्तों बहुत प्रदेश के राय सेंजले में ठीक है एडिशनल फैक्ट भी मैं आपको बताते जा रहा हूं याद कराते जा रहा हूं तीसरा कुश्चन स्क्रीन पर है दोस्तों मद्द प्रदेश में पांड़ा गुफाएं कहां इस्ते थे थे मोश्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों मद्द प्रदेश में पांड़ा गुफाएं कहां पर इस्ते थे थे कमेंट करके जबाब दीजिए दोस्तो जो पांड़ों की गुफाएं मैंने आपको बताया था कहां पर है पचमड़ी पचमड़ी जो की होसंगाबाद जिले में आती है अब हम जिले को क्या बोलेंगे नर्मदा पुरम जिले में नर्मदा पुरम जिले में है पचमड़ी और पचमड़ी में है पांड़ों क की गुफाएं पूछें पांडों की गुफाएं पूछें तो पचमाठी लगाना ठीक है वीडियो में उन्हें अच्छे से बताया था आपको बढ़ते हैं अंगले कुश्चन में दोस्तो मद्द प्रदेश की इन गुफाओं का समंद जैन धर्म से है इन में से कौन सी गुफ होता है जो उद्यगिरी की गुफाएं हैं दोस्तो उद्यगिरी की गुफाएं इनका समंद किस से है तो जैन धर्म से है उद्यगिरी की गुफाओं का ठीक है नेक्स्ट है उद्यगिरी की किस गुफा में बराह अवतार का चित्रन किया गया है most important है तो यह किया गया है आप वाइब हुट है और यहांपर टोल कितनी ऊफ्वाए है तो किलों का रत्न किस दुर्ग को कहा जाता है most important है दोस्तो ऐसा कोई भी MP का student नहीं होगा बस वो फ्रैसर ना हो जिसको इसका answer नहीं आता होगा तो इसका answer आप जल्दी से दीजे दोस्तो किलों का रत्न किस दुर्ग को कहा जाता है तो यह कहा जाता है किलों का रत्न ग्वालियर दुर्ग को दोस्तो ग्वालियर दुर्ग ग्वालियर में ही भी है राजा सूरस सेन ने से बनवाया था इसको किलों का रत्न जिब्राल्टर जिब्राल्टर कहा जाता है किलों का जिब्राल्टर कहा जाता है ग्वालियर दुर्ग को ठीक है किलों का हीरा भी मिलेगा कहीं कहीं लिया तो सबसे बन गया होगा ठीक है कमेंट कीजे दोस्तो भारत में सबसे बड़ा बहुत दिस्टूप कहां है तो यह है सांची में सांची रायसेंजले में आता है दोस्तो कहां पर आता है रायसेंजले में आता है और यहां पर समराट असोक ने एक बहुत दिस्टूप का निर्मान करवाया था जो कि भारत का सबसे बड़ा बाधिस्तूप है दोस्तो इस बाधिस्तूप की खासियत यह है कि यहां पर महत्मा बुद्ध कभी नहीं आए और इस बाधिस्तूप में महत्मा बुद्ध की अस्थियां नहो करके किसकी अस्थियां है तो इनके सिस से दो स एक थे सारी पुत्र, एक कौन थे? सारी पुत्र और एक थे महा मोगलियान, मैंने आपको बताया है, ठीक है, जब पढ़ा रहे थे सांची, तो उसमें बताया था, पिछले वीडियो में बताया है, मतलब टूरिजम बाले में, महा मोगलियान, इन दोनों के आउसेस हैं किसमें तो बहुत दिस्टूप में सांची बहुत दिस्टूप में नेक्स्ट है हमारा दोस्तो हिडोला महल कहां पर है तो हिडोला महल कहां पर है ये आपको सभी को मैं हिंट दे देता हूँ मैंने कोड बताया था हमारा जहाज इस कोड में सभी के सभी के लिए आ गए थे हमारा जहाज में तो कहां के लिए कोड बताया था मैंने ये जिसमें हासे हिडोला महल था ठीक है तो ये मैंने कोड बताया था दोस्तो उपसन जल्दी से करो 3,2,1 दोस्तो ये मैंने आपको बताया था मांडू के लिए जिसको सिटी ओफ जॉय के नाम से जाना जाता है माद ब्रदेश में इसमें कोड बताया था हमारा जहाज हासे हिडोला महल था रासे रानी रूपमती का महल था आसे असरफी महल था जासे जहाज महल था जासे जासे जहाज महल था और और कौन सा था तो रानी रूपमती का महल हुआ करता था सरफी महल थे इस तरीके से नीलकंठ महल हाथी महल हासे क्या था हाथी महल था और रेवकुंड रूपमती मंडप नीलकंठ महल था लोहानी गुफायंती चंपा बावडी ये सम मैंने आपको मांडू में बताया था तो जो हरोला महल है दोस्तों यह कहा है मांडू में हमारा जहाज कोड याल रखना नेच्ट है मद्ध परदेश के किस जिले में असीरगर्ड का किला इस्तित है दोस्तो असीरगर्ड का किला most important है जल्दी से बताइए दोस्तो A B C uhm D तो आई ठिंक आपने अभी तक बता दिया होगा असीरगड का किला था दोस्तो बुरहानपूर में जो की खंडवा से अलग होकर बना है बुरहानपूर जिला मध्य प्रदेश का दच्छणतम जिला है ये मतलब की सबसे दच्छन में मत्य प्रदेश के कौन सा जला है तो ये है बुरहानपूर जैसे नौर्थ में मुरैना है इस्ट में कौन है इस्ट में सिंगरॉली है वेश्ट में अली राजपूर है इसी तरह दच्छन में क्या है बुरहानपूर है ठीक है तो चारों को याद रखना और अभी क्या था असीरगड का किला कहा है तो बुर्हानकुर जिले में नेक्स्ट है इस्क्रीम में आपके सामने पढ़ सकते हैं दोस्तों मद्द प्रदेश के परेटर निस्थल का नाम बताएं जो अंतराष्टी ख्याती प्राप्त है और दैनिक वायू सेवा से जुड़ा है वायू सेवा का मतलब यहां पर दोस्तों वायू यान से है तो आपने दे दिया होगा आंसर इसका आंसर हो जाएगा खजुरा हो दोस्तों खजुराहो जो चंदेल राजाओं ने मंदर बनाए थे 1986 में मैंने आपको बताया था यूनेसको में सामिल है ठीक है तो यह अंतराष्टी ख्याती प्राप्त है और यहां पर हवाय अड़ा भी है बुंदेल खंड हवाय अड़ा खजुराहो हवाय अड़ा इन में से इन में कौन सा कथन सही नहीं है यह बताना है आपको तो एक एक करके पढ़ लेते हैं दोस्तों ओमकारेश्वर नर्मदा परिस्तेत है आप सभी को पता है जो ओमकारेश्वर है नर्मदा और कावेरी के संगम पर मैंने आपको बताया था जो ओमकारेश्वर है वो तिलिंगों में से एक है और ये एक मात रहसा जो तिलिंग है जहां पर दो सिविलिंग है और नाम एक ही है ठीक है ये भी आलग ना तो दोनों बातें क्या होती है यहां पर वही होती है तीसरी क्या है दोस्तो उम कारेश्वर का तीर्थ इस्थल नर्मदा और तापती नदी के संगम पर इस्थित है तो ये कितनी गलत बात है दोस्तों आप सभी को पता है नर्मदा नदी और तापती नदी ये बिलकुल पैरल बहती है और जाकर के खंबात की खाड़ी में गिरती है पैरल जब बह रही है तो ये कभी एक दूसरे से मिलेंगी क्या नहीं मिलती है दोस्तों जब ये एक दूसरों से मिलती ही नहीं है तो इनमें संगम नहीं होगा और संगम नहीं होगा तो ये option क्या होगा गलत तो इसमें हमको कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना था तो ये D नंबर जो है ये सही नहीं है चलिए राजा नल और दम्यंती की प्रणाय गाथा से कौन सा किला जोड़ा हुआ है दोस्तो आप सभी को पता है जल्दी से बताईए राजा नल और दम्यंती इसी कुश्चन में अंसर छुपा हुआ है दोस्तो मैंने आपको याद करवाया था दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नरवर राजा नल से मैंने क्या याद करवाय था नल से याद करवाय था नरवर और ये कहां पर है ये है सिपूरी में दोस्तो जो नरवर का किला है ये है सिपूरी में ठीक है तो राजा नल और दम्यंती की प्रणे गाता है मतलब प्रेम गाता है दोस्तों ये लोग ये इनका इनकी अमर प्रेम गाता है राजा नल और दम्यंती की ठीक है तो ये किस के लिए से जुड़ी है नरवर से निमलिखित में से नेक्स्ट है निमलिखित में से किस दुर्ग का निर्मान अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था ये बताना है दोस्तों आप सभी को अलाउद्दीन खिल जी इसने किस दुर्ग का निर्मान करवाया था आपके पास 10 सेकेंड है 3 2 1 क्योंकि आपको ABCD तो लिखना है ना दोस्तो Question number डाल के यह है दोस्तो मंदसौर में ठीक है इसका निर्मान करवाय था आलाउद्दीन खिल जी ने याद रखना है दोस्तो मनदसौर का दुर किस ने मरबाय था आलाउद्दीन खिल जी ने पvasive प्रतम बार हिंदूओं ने किस इस्थान पर भूगोल को समझा था कि इसको तो मैंने चिला चिला के पागल हो गया था जब उज्जेन के बारे में पढ़ा रहा था मैं आपको अब बन गया होगा जैसे मैंने उज्जेन का नाम ले दिया तो दोस्तो भूगोल को समझा था किस स्थान पर हिंदुओं ने तो ये समझा था हमारा राइट आंसर हो जाएगा मंगलनात मंदिर मंगलनात मंदिर प्राचीन में जो प्राचीन बिश्चुका जीरो डिगरी देसांतर है जीरो डिगरी कौन सा देसांतर यानकि लेटिट्यूड ये गुजरता था कहां से मंगलनाथ के मंदिर से इसलिए ये एस्ट्रोलोजी का केंदर रहा है मंगलनाथ और एस्ट्रोलोजी के लिए तो आप सभी को पता है उज्जेन भी फेमास है चाहे बरामीर हो चाहे आरबट हो सभी कहां से कहां से संबन्देत है तो उज्जेन से ठीक है फिर है मद्यप्रदिस में मदन महल कहा है इस्ते थे तो ये आप सभी को पता होगा इसका तो जल्दी से आंसर देतो दोस्तो 3, 2, 1 कहां पर होगा दोस्तो ये जवलपुर में राजा मदन साह ने बनवाया था दोस्तो जब मैंने भेडा घाट आपको पढ़ाय था कल वाली वीडियो में तो उसमें आपको बताय था जवलपुर में क्या है मदन महल है जो राजा मदन साह ने बनवाया था फिर है जै बिलास महल कहां इस्ते थे तो जै बिलास पैलेस भी हम आपको बता चुके हैं दोस्तो जल्दी से बताईए जै बिलास महल इसी को बोलते हैं जै बिलास पैलेस ये कहां पर है जल्दी जल्दी बताईए जल्दी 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 ये है दोस्तो डी यानि की ग्वालियर में ठीक है जय बिलास पैले कहां पर है तो ग्वालियर में आपको video pause करके इसका अंसर देना है ठीक है इस tää इसलिए ज्यादा ब्रूम ज्यादा मैं क्यों रूक भी नहीं रहूं ठीक है तो वीडियो pause कर लेना सीधर answer खुले video pause करके answer देना है देखते हैं कितना बंता है आपसे मतलब पढ़ाने के बाद ये देखना चाहते हैं और कुछ भी नहीं तांसेन का मकबरा कहां इस्तित है दोस्तो तो तांसेन का मकबरा आप सभी को पता है तांसेन नंगरी गौालियर के बैहट में ठीक है तो गौालियर के बैहट में इस्तित तांसेन का मकबरा, तांसेन नंगरी, वालियर, तांसेन समारो, दोस्तों समारो अभी पढ़ा है, हमने तांसेन समारो भी खहां पर था, वालियर में था, तो सब को रिलेट करके याद किया करो आप लो, फिर मांडू में निम्न में से कौन सा महल है, तो मांडू जैसे या जहाज क्या हमारा जहाज रानी रूपमती का महल था हाँ था असरफी महल था हाँ था दाई का महल था हाँ था तो यह उपरोपत सभी इसका राइड आंसर हो जाएगा जो मांडू है यहां पर दाई का महल भी है असरफी महल भी है रानी रूपमती का महल भी है हिडोला महल भी जहाज महल भी है, ठीक है, सब है यहाँ पर, सब ही महल है, इसलिए से इसको City of Joy कहते हैं, फिर है मुहम्मद Goss का मकबरा कहां पर है, तो जैसी Goss पढ़ते हैं, आपको याद आ जाता होगा, है ना, जैसी आपने मुहम्मद Goss बोला, क्या बोला Goss, तो Goss बोलती हूँ आपका ANSR चला जाता हुआ गॉलियर पर छीक है अपसिंभ एग वा लियर वर नेक्ष धुस्तों मद्द परदेख के बरेला में किसकी समादी ये तो मद्द परदेख का जो बरेला है सबसे पहली बात तो ये जान लीजै की बरेला जवलपूर में हैं दोस्तों मदप्रदेश के जवलपूर जिले में जवलपूर सहर में हैं बरेला और यहां पर रानी दुरगावती की समान दी है रानी दुरगावती ने अंग्रेजों से खुद को बचाने के लिए जब आखरी सांस चल रही थी उनकी मतलब ऐसा लग रहा था कि अंग्रेज उनका उनकी इज़्जत को नुक्सान पहुँचा सकते हैं तो सेल्फ रिस्पेक्ट के कारण उनने अपनी तलवार से तलवार खुद के घौपली थी जिससे उनकी वहीं पर मत्ति हो गई थी तो ये आज भी आप देख सकते हैं जबलपुर के बरेला में समाधी है रानी दुरगावती की दोस्तो नेक्स्ट है हमारा होसंग साह का मकबरा किसले प्रसिद्ध है सबसे पहली बात तो बताओ होसंग साह का मकबरा कहा है कमेंट में बताओ दोस्तो होसंग साह का जो मकवरा है मैंने आपको बताया था ये मांडू में है ठीक है होसंग साह ने होसंग बाद को बसाया है यानि कि जो आज का नर्मदापुरा में इसको बसाया किसने होसंग साह ने लेकिन इसका मकवरा मांडू में है और मांडू को होसंग साह ने अपनी capital बनाया था ये भी मैंने आपको बताया है जब मांडू पढ़ा रहे थे कल ये किसके लिए प्रसिद्ध है तो अपनी भबता के लिए संग मरमर से बनी इमारत के लिए विसेश सेली में बने होने के लिए तो दोस्तों ये जो famous है होसंग सा का मकवरा ये संग मरमर से बनी इमारत के लिए famous है इसमें संग मरमर लगा हुआ है इसके मकवरे में जो की एक मात्र मकवरा है ऐसा ठीक है इसलिए famous है next है सिब पूरी में किसबंस के दो ब्यक्तियों की समादिया है तो दोस्तों चलिए टाइम बेश ना करते हुए यहां पर सिंधिया वन्स के दो ब्यक्तियों की समाधियां है कहां पर सिप पूरी चले में ठीक है फिर है मंद प्रदेश के किस परेटक स्थल की खोज जैम्स फारसाथ ने की थी तो आप सभी को पता है दोस्तो यह मैं आपको बता भी चुका था अच्छे से बताया था मैंने कि जैम्स फारसाथ ने किसकी खोज की है तो जल्दी से इसका आंसर दीजे जल्दी जल्द दोस्तो इसकी खोज की थी पचमड़ी की ठीक है व्यूपॉइंट से देखा था ना अपने पढ़ा था व्यूपॉइंट से किसकी खोज की थी पचमड़ी की किसने जैम्स फारसाथ ने फिर दोस्तो राजा अमन का महल किस किले में है जो राजा अमन है अमन आ से अमन आता है मैंने इसको कैसे याद करवाया था अमन को अंडर लाइन करवाया था अमन और अजे दो लड़के हैं समझ लो तो अजेगड अजेगड किला भी कहां पर है अजेगड में है राजा अमन का महल कहां पर है तो ये भी अजेगड में है इसको याद रखना जो राजा अमन का महल है वो कहा है अजेगड में अजेगड का किला भी अजेगड में है ठीक है फिर है जहांगीर ने कहां सरण ली थी दोस्तों तो आप सबी को पता है जो जहांगीर ने इसको भी याद रखना है फिर रानी लच्मी भाई की समाधी किस जगह बनाई गई तो दोस्तों रानी लच्मी भाई की जो समाधी है वो बनाई गई है जैसा रानी दुर्गबती के साथ हुए था वैसा ही रानी लच्मी भाई के साथ हुए था 1857 की क्रांती के समय इन्होंने भी मरते दम तक लड़ा लेकिन जब ऐसा लगा कि इनकी इज्जत को खत्रा है या अंग्रेज मतलब कुछ भी गलत ना कर पाएं कि दे कुछ छू ना पाएं डॉन्ट टच मी ब्रिटी सर्स ऐसा बोल करके और अपनी ही तलबार से खुद को माल लेती हैं रानी ग्वालियर के किले में गुजरी महल वा मान मंदिर का निर्मान किसने करवाया था तो दोस्तों मान मंदिर से ही आपको पता चल जाना चाहिए कि मान मंदिर का निर्मान किसने करवाया था राजा मान सिंग ने ग्वालियर के किले में जो गुजरी महल था और मान मंदिर था इसका निर्मान करवाया था राजा मान सिंग ने ठीक है आप सभी को पता है तोमरो नभी राज किया है कहां पर ग्वालियर पर फिर बगहेलन महल कहां इस्ते थे तो हंड़िट टाइम्स पूंचा जा चुका है दोस्तों बगहेलन का महल अब चुकि इसका नाम बगहेलन है त नेक्स्ट कुश्यन आपकी स्क्रीन पर है मध्य प्रदेश की किस पुरा इस्थल से सरप्रथाम सती प्रथा के प्रमान प्राप्त हुए हैं आप सभी को पता है दोस्तों जल्दी से आंसर दो इसका तो सती प्रथा के प्रमान कहां से मिले हैं आपको ये मिले हैं दोस्तों एरण से, एरण जो की सागर जिले में है सागर जिले में है एरण यहां से आपको सती यहां से सती पिथा के साच्छ मिले है ठीक है नेक्स्ट है मद्द प्रदेश के किस पुरा इस्थल से चित्रत सेलकरत गुफाएं मिली है तो मद्द प्रदेश के किस होगा आपको नाम याद आए गए होगा आदमगड का दोस्टो जो आदमगड है यहाँ आदमगड एक पुर crítत इंड्र ठीक है नेक्स्ट है इंद्रगढ पुरा इस्थल किस जिले में इस्थे थे दोस्तो तो जो इंद्रगढ पुरा इस्थल है ये हमारा किस जिले में इस्थे थे दोस्तो ये इस्थे थे जल्दी से बताईए जल्दी इंद्र गढ पुरा इस्थल किस जिले में स्थाथ जल्दी से बताना है थ्री टू तो इंद्र गढ पुरा इस्थल यह है मंद्द सौर जिले में ठीक है, कहां पर है मंदसोर जिले में हैं, इंडगर फुरा इस्ठल, तो इसको याद रख लेना नेक्ष्ट है दोस्तो, भरहूत इस्टूप की खोज किस ने की थी तो इसमें में स्प्रिंट है तो मैं थोड़ा सा बता देता हूं इसकी खोज की थी, अलेक्जएनडर कनिंगम ने किसने दोस्तो Alexander Cunningham ने खोज की थी कि इसकी भारुत स्टूप की जो की मद्द प्रदेश के सतना जले में है ठीक है तो मद्द प्रदेश का दूसरा स्टूप है भारुत स्टूप जो की मद्द प्रदेश के सतना जले में आता है और अलेकजेंडर कनिंगम ने इसकी खोज की थी नेक्ट है दोस्तो किस स्थूप में महत्मा बुद्ध के दो सिस्चियों की अस्थियां रखी हुई है तो इसको मैंने पिछले पहले ही भी बता दिया है तो इसका आप आंसर असानी से दे सकते हो जो सांची का बहुत दिस्थूप है यहाँ पर महत्मा बुद्ध के दोसे सारी पुत्र और महा मोगल्यान की अस्थियां रखी हुई है ठीक है और यह किसमें रखी हैं दोस्तो तो यह भी याद रखना काच की मंजूसा में काच की मन्जूसा में रखे हुई है नेक्ष्ट है वर्तमान तेवर ग्राम किस पुराने नगर के नाम से बिख्यात है तो जो पुराना तेवर ग्राम है ये त्रिपुरी के नाम से बिख्यात है अभी जो वर्तमान में यह कहां पर है दोस्तों दोनों तो यह जवलपुर जिले में हम अदपरदेश के जवलपुर में हैं तेवर का नाम भी अभी भी आपको मिल जाएगा त्रपुरी का नाम भी मिल जाएगा त्रपुरी में त्रपुर सुंदरी देवी का मंदिर है और जो तेवर है यहां पर नर त्रुपुरी के नाम से जाना जाता था इविन जो जबलपुर है अगर इसके प्राचीन इतिहास में जाओगे तो इसको भी त्रुपुरी के नाम से जाना जाता था और यहां कि यहां किसका सासन था तो कल्चूरी राजाओं का किसका दोस्तो कल्चूरी बंस के राजाओं का यहां पर सासन था ठीक है इत्ता याद रख लेना फिर मद्ध प्रदेश में सतीपर्था का परमान एरन अभिलेक से मिलता है यह अभिलेक किसका था तो दोस्तो जो एरान अभी लेख है या आप सभी को पता है भानुगुप्त का अभी लेख था नेक्स्ट है पर सिद्ध पुरा तक तो इस्थल काय था किस जिले में आता है most important है दोस्तो कमेंट करके जल्दी से आंसर दे दो काय था काय था किस जिले में आता है दोस्तो ये कायथा वही है जहां पर की भारत की पहली महिला सुल्तान, रजिया सुल्तान, रजिया सुल्तान की मृत्यु हुई थी, कहां पर हुई थी, कायथा में, ठीक है तो वही कायथा है, इसलिए मैं टाइम दे रहा हूँ आपको, इसका राइट आंसर है दोस्तो ऑप्स और ये किस स्टेत हैं c video में प्रुष्च झिक जल्दी बताओ दोस्तों कि छले मैं बता देता हूं ये जो भीमबैटका की गुफाय हैं ये मदप्रदैस के राइसेंड़े में ज्तेत हैं ठीक ब्रहतरी की गुफाएं आपको कहां लगाना है दोस्तो जल्दी बताएं इसका राइट आंसर है दोस्तो उज्जैन ब्रहतरी की गुफाएं कहां पर है उज्जैन में तो दोस्तो इसी के साथ हमारा यहां पर जो टेस्ट है वो कंप्लीट होता है मद्यप्रदेश में परेटन लों को अलग-अलग से पढ़ाया गया है हर एक टॉपिक को में सो रीजिनिंग हो जीया सो साइन्स हो सभी टॉपिक हमने पढ़ाय हुए हैं तो हमारे साथ प्लीज जुड़ जाईए और हमको अपनी सेवा का मौका दें ठीक है आपको जिस तरीके की वीडियो पसंद आ रहे ह वो हमसे बताईए डिसकर्स कीज़े टेलिग्राम चैनल में जोड़ जाईए हर एक टॉपिक आपको अच्छे से अच्छे तरीके से पढ़ाने की कोसिस की जाएगी ठीक है अच्छे से अच्छे टीचर द्वारा पढ़ाने की कोसिस की जाएगी MP Academy का बस यही धे है कि आपक के लिए जय हिंद जय भारत